लास्ट वाली वीडियो में गाइज हम लोगों ने आपसे बताया था कि भैया lava agni 2 के अंदर मुझे बहुत सारे bugs मिले हैं और मैंने आपसे कहा था कि एक मैं सिंगल वीडियो में बनाऊंगा, जिससे होगा क्या कि अगर आप लोग ये वीडियो लावा तक की पहुंचा पाए तो ये सारे bugs को लावा वाले फिक्स कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने कहा कि जितने भी bugs मुझे अभी तक की इस फ़ोन के अंदर मिले हैं वो मैं सारे के सारे आपको कलेक्टिवली मैं यहाँ पे बता देता हूँ। और मैं आपको बताऊँ, मैंने ढूंढ ढूंढ के bugs निकाले हैं लिटरली भाई। यहाँ पे मुझे आठ से नौ घंटे लगे मुझे सारे bugs को यहाँ पे कलेक्टिवली निकालने के लिए, और मैंने पूरे पॉइंटर्स बना के रखे कि कौन कौन से bugs हैं इसके अंदर, और कुछ यहाँ पे सीरियस bugs भी हैं और कुछ छोटे छोटे bugs भी हैं। तो भाई मेरा एक मोटिव है कि भाई जो भी फ़ोन परचेज करें आप, उसके अंदर जो bugs हैं जो ठीक हो सकते हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। और अगर ये वीडियो लावा तक की पहुँच गई तो इससे बढ़िया और क्या ही हो सकता है। तो इसीलिए हमने कहा कि चलिए एक सिंगल वीडियो बनाते हैं। तो चलिए इधर उधर की बात करूंगा नहीं, सीधे आ जाते हैं मेन मुद्दे पे।
तो गाइस सबसे पहले तो मैं दिखा देता हूँ, देखिए जब फोन ऑफ रहता है ना तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आती है। तो देखिए ये जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है ना, यहाँ पे कोई भी फिंगरप्रिंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अच्छा ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक्चुअल में देखिए यहीं पे ये है वन प्लस का फोन, यहाँ देखा आप सकते हैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आ रहा है। अच्छा आप बोलेंगे कि ये वन प्लस इलेवन are थोड़ा सा महंगा हो गया, तो भाई चलिए ये वाला फोन देखा आप लीजिए, ये है रियलमी टेन प्रो प्लस, इसी का कॉम्पिटिटर। इसमें भी आप देख लीजिए, इसमें भी फिंगरप्रिंट आ रहा है। दोनों में ही मैं यहाँ पे टैप मैं करूंगा और, और मैं यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पर भी आराम से हल्का सा हिलाया तो यहाँ पे आ जाता है। मतलब कहने का है फोन को आप हाथ में पकड़ेंगे ना तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर आता है फोन को अनलॉक करने के लिए। लेकिन इसमें आप फोन को पकड़ेंगे या फिर हल्का सा भी हिलाएंगे ना तो सीधे नोटिफिकेशन पैनल और सीधे पूरी लाइट ऑन हो जाती है इस फोन की। वो मुझे ठीक नहीं लगता। अब इसको आप बग मान ले या फिर आप मान ले कि आ, ये इसकी में एक प्रॉब्लम है। देखिए यहाँ पे जैसे इस फोन को उठाया, देखिए अभी तक तो कुछ भी नहीं आया, हल्का सा हिलाया तो देखिए अब जाके आया। वो भी यहाँ पे पूरा का पूरा जो भी नोटिफिकेशन आई होती है वो भी यहाँ पे दिखने लगती है। दूसरी चीज ये कि भाई देखो इसके अंदर बैटरी रेट मुझे बहुत ज्यादा देखने को मिला था जब मैंने इसको बाई किया ना, उसी के जस्ट बाद ही मैंने यहाँ पे देखा कि देखो ये जो इनका ब्राइटनेस बार है ना, जब यहाँ पे ये ब्लू तक की रहेगा तब तक तो ठीक है, लेकिन जैसे यहाँ पे ये ब्लू से होगा रेड, यहाँ लिख के आता है स्क्रीन टू ब्राइट, ठीक है। और आपको दिखाऊंगा कि भाई देखो इसके अंदर मैंने रात में फोन को 90% चार्ज पे छोड़ा था और सुबह जब मैंने देखा तो इसके अंदर केवल 71 72% तक की बैटरी बची हुई थी। तो मैं बहुत शौक था कि ऐसा कैसे हुआ। तो गाइस यहाँ पे फिर मैंने नेक्स्ट डे में क्या किया कि इसको मैंने थोड़ा सा कम किया। जैसे मैंने यहाँ पे कम करके मैंने रात में इसको छोड़ा तो इसमें इतनी ज्यादा ब्रेन नहीं देखने को मिली। लेकिन एक्चुअल में मुझे एक और रीजन लगता है इसके पीछे, उसके लिए मुझे यहाँ पे एक और फोन को लेकर के आ रहा हूँ, आपके बगल में रखता हूँ। ये है रियलमी का फोन आपके सामने है। मैंने दोनों में से किसी भी फोन को नहीं छुआ।
इसमें देखेंगे बार बार 120 पे ये स्विच कर रहा है, लेकिन ये देखिए 60 हर्ट्ज पे सेट है तो 60 हर्ट्ज पे ही सेट है। मतलब जब डिस्प्ले में कुछ काम नहीं हो रहा है तो बार बार ये 120 पे ये शिफ्ट क्यों कर रहा है, और क्योंकि ये शिफ्ट कर रहा है जिसकी वजह से बार बार बैटरी कंज्यूम हो रही है, बस मेरा इतना सा मतलब है। और इवन अगर मैं आपको लॉक स्क्रीन कर दूं, ठीक है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, ठीक है, हल्का सा देखिए 60 एफ पी एस आ रहा है ना, ये देखिए 120 एफ पी एस दोबारा से शिफ्ट किया, मतलब लॉक स्क्रीन है यार, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरी ऑन है, फिर भी आपका यहाँ पे ये शिफ्ट हो रहा है, ये 60 से 120 पे बार बार शिफ्ट हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे डिस्प्ले ऑफ होती है, उसके बावजूद भी यहाँ पे बैटरी ड्रेन होगी, क्योंकि बार बार ये ये ना 60 से 120 पे ये शिफ्ट हो रहा है।
सेकंड जो प्रॉब्लम मुझे इंस्टेंटली देखने को मिली थी वो थी यहाँ पे ओवर ब्राइट डिस्प्ले और ओवर सैचुरेटेड डिस्प्ले। यहाँ पे जो सैचुरेशन है डिस्प्ले की वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आप कंटेंट वगैरह कंज्यूम करते हैं तो मतलब देखो पॉपअप होकर के आए कलर, लेकिन बहुत ज़्यादा भी सैचुरेशन अच्छी नहीं लगती है। तो हल्का सा सैचुरेशन को ये लोग ना करे कम तो फिर थोड़ा सा जाके होगा बेटर।
इसके बाद में गाइस यहाँ पे कोई भी डुअल एप्लीकेशन का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। डुअल एप्लीकेशन का केवल एक ऑप्शन आता है, वो आता है व्हाट्सएप कला, व्हाट्सएप में। बाकी उसके अलावा जैसे किसी को अगर अमेजॉन या फेसबुक या फिर ट्विटर एप्लीकेशन डुअल ऐप में चलानी हो तो वो आप चला नहीं सकते, बिकॉज इसके अंदर वो ऑप्शन नहीं है। आपको थर्ड पार्टी पैरेलल ऐप अगर कुछ ऐप आती हैं उन्हीं को इंस्टॉल करना पड़ेगा। और ना ही सिर्फ ये, इसके बाद में गाइस इसके अंदर एक ऑप्शन दिया हुआ है, सेटिंग्स में जाएंगे तो एक स्पेशल फंक्शन में दिया हुआ है स्मार्ट आंसर का ऑप्शन, ठीक है। ये स्मार्ट आंसर का ऑप्शन वर्क ही नहीं करता है। मैंने ऑन किया हुआ है, मैं फ़ोन आएगा मैं कान पे लगाऊंगा तो फ़ोन उठना चाहिए, लेकिन इसके अंदर उठता ही नहीं है। ये भी एक इसके अंदर बग है जो इनको यहाँ पे देखना चाहिए। और हाँ, एक चीज़ तो मैं आपको बताना भूल ही गया, देखिए यहाँ पे कैमरा मैंने ओपन किया, बैक कैमरा इसका ना चल रहा है, यहाँ पे फुल जूम टेन एक्स तक की आप कर सकते हैं, वेरी गुड। वीडियो आपने ओपन किया, वीडियो में भी आप टेन एक्स तक कर सकते हैं। देखिए अब मैं यहाँ पे शिफ्ट करूंगा फ्रंट कैमरा में, फ्रंट कैमरा में शिफ्ट करने के बाद दोबारा से बैक कैमरा में गया, आप देखिए टू एक्स से ऊपर आप कर ही नहीं पाएंगे। ये भी एक बग है गाइस। एक बार आपने यहाँ पे वीडियो में आने के बाद में फ्रंट कैमरा पे शिफ्ट होकर दोबारा से बैक कैमरा में जाएंगे तो आप मैक्सिमम टू एक्स जूम ही कर पाएंगे, उसके ऊपर वो जाता ही नहीं है। यहाँ पे जो कैमरा है ना, इसके अंदर कोई अल्ट्रा वाइड का वीडियो रिकॉर्डिंग, देखिए यहाँ पे ये कैमरा है, इसके अंदर अल्ट्रा वाइड में आप फोटो तो खींच आप सकते हैं, लेकिन वीडियो में आप अल्ट्रा वाइड में जा ही नहीं सकते, वन एक्स ही का ही ऑप्शन आता है, इसके अलावा कोई और इसके अंदर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। तो ये भी है।
इवन गाइस जो इनका पोर्ट्रेट शॉट है ना, उसके अंदर ही अगर ये लोग एच डी आर को ऑन अगर कर दें तो वो भी एक अच्छी चीज़ हो जाएगी। एंड इवन गाइस यहाँ पे जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है ना, वो भाई बहुत ज़्यादा ओवर ब्राइट कर देता है कभी-कभी, खासकर जब हम वीडियो की रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसके अंदर थोड़ा सा ब्राइटनेस लेवल बहुत ज़्यादा है, तो इसको थोड़ा सा इनको कंट्रोल करने की ऑप्शन है जो कि अभी फिलहाल के लिए नहीं है। साथ ही में गाइस इसके अंदर कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन आती नहीं है, जिसकी वजह से आप यहाँ पे क्वालिटी पे कंट्रोल नहीं आप कर सकते हैं कि आपको कम क्वालिटी में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है या आपको या फिर आपको हायर क्वालिटी में स्क्रीन की ना रिकॉर्डिंग करनी है, ये सब आप कुछ कर नहीं पाएंगे इसके अंदर, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि एक डेडिकेटेड स्क्रीन रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन आपको यहाँ पे देनी चाहिए। तो भाई जिसने मेरी ये वीडियो यहाँ तक की देखी ना, उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊँगा।
देखो लावा वालों ने यहाँ पे कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं दिया हुआ है स्क्रीन के ऊपर, तो अगर आपने नहीं लगाया ना तो मेरी डिस्प्ले देखिए इसमें कितने सारे माइनर स्क्रैचेज हैं। आप नॉर्मली अगर शेड में जाके देखेंगे ना, आप ऐसे भी वीडियो को, को कंज्यूम करेंगे तो बिल्कुल पता नहीं चलेंगे, लेकिन जब यहाँ पे डायरेक्टली लाइट पड़ती है ना तब समझ में आता है कि कितने माइनर स्क्रैचेज इसमें लग चुके हैं। तो इसीलिए मैं बोलूँगा कि या तो आप इस फ़ोन को परचेज करें तो एक स्क्रीन प्रोटेक्टर के साथ में, और लावा वालों के दो तीन रुपये का पड़ता है इनको ये स्क्रीन प्रोटेक्टर अगर बल्क में परचेज करते तो वो तो एटलीस्ट दे ही सकते थे। तो गाइस this was all. अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज प्लीज इस वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करना भूलना नहीं।